शारुख खान का एक हैंड रिटन लेटर सोशल मीडिया पर लाइम लाइट में बना हुआ है ये छे पेज लंबा लेटर है जिसको शारुख खान ने अपने कॉलेज के दिनों में लिखा था जी हाँ जब शारुख डेली यूनिवर्सिटी के हंसराज कॉलेज में पढ़ा करत हाला कि जो लेटर वाइरल हो रहा है उस पर कोई डेट नहीं लिखे गई है लेकिन रिपोर्ट्स के मुताबिक पठान ने ये लेटर तब लिखा था जब वो कॉलेज के फाइनल येर में थे तो आईए जानते हैं कि जिस लेटर का जिक्र हो रहा है उसमें शारुख ने आक्टिंग करने का खयाल कैसे आया और उन्होंने आक्टिंग की शुरुवान कैसे की इस लेटर में शारुख ने ये भी लिखा है कि उन्हें बच्पन में स्पोर्ट्स में काफी इंटरस्ट था और वो फुटबॉल, क्रिकेट और होकी खेलना पसंद करते थे स्कूल के दिनों में ही मुझे आक्टिंग में इंटरस्ट बढ़ने रगा था, दर असल मैं बच्पन से ही लोगों की नकल उतारने और उनको कौपी करने में बहुत अच्छा था मैंने हेमा मालिनी की मिमिकरी करने शुरू की थी, ग्रेजुएशन तक मैंने देवा नंद राज कपूर, प्रिथवी राज कपूर और राज बबबर तक की मिमिकरी करने शुरू की थी राज बबर से याद आया कि मुझे आखिर आक्टिंग में इंट्रस्ट कैसे आया दिल्ली में और दिल्ली के आसपास मेरे पापा की रेस्टरेंट चेन थी शारू खान ने आगे लिखा मैं इन रेस्टरेंट के मिस में अक्सर जाय करता था और वहाँ वो लोग जो प्ले परफॉर्म करते थे वो देखा करता था ये उन दिनों के बात है जब ग्रेट डारेक्टर इबराही मलकांजी और राज बबर रोहनी हटंगडी, अजीत वाच्छानी, सुरेखा सीकरी का समय था इन में से कई लोग वहाँ आक्टिंग भी करते थे उस समय मैं शायद 9 से 10 सलगा था मैं उर्दू मिशारी लिखा करता था और मेरे गालों पर क्यूट से दिंपल भी थे इन चीजों की वज़े से मुझे इन एक्टर से डारेक्टर से काफी अटेंशन मिल जाया करता था शायद उन्हें देखकर ही मैंने ये तैक कर लिया था कि मैं उनके जैसा ही बनना चाहता हूँ उन्हें स्कूल ड्रामा अंधेर नगरी चौपट राजा में कल्लू बनिया का रोल मिला था और ये उनका पहला आक्टिंग प्रोजेक्ट था हाला के शारुक ने अपने कॉलेज के दिनों में किये गए आक्टिंग प्ले वगएरा और उनके पापा के रेस्टरंट चेन थी जिसमें वो जाया करते थे इसके साथ ही उन्होंने डारेक्टर इब्राहिम अलकाजी और आज बबारोहिनी, हटगणी, हजीत वाचानी, सुरेखा सीखरी सब फेमस लोगों के साथ नाटक को देखा करते थे फिर उनका इंट्रस डिवलप होता गया और शारुक ने आगे चल कर आक्टिंग सीखना भी शुरू कर दिया जी हाँ इन सब बातों का शारुक ने जिक्र भी किया था और अब शारुक की ये बातें लेटर के तौर पर वारल हो रही हैं चर्चाओं का विशे बनी हुई है